Hello dear friends and dear students, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है me and my YouTube class के अंतर्गत। और आज हम पढ़ रहे हैं B.A 2nd year वालों के लिए Paper-1 में चीन के संविधान की विशेषताओं को। तो इस तरह के महत्वपूर्ण क्लास के लिए हर बार आपसे मिलता रहूँगा। तो इस क्लास को देखने से पहले एक बार शेयर भी कर लीजिए और लाइक भी कर दीजिए, ताकि इस, अ, वीडियो का, इस क्लास का और इस चैनल का जो मोटो है वो सफल हो पाए। तो आज की इस क्लास में हम देख रहे हैं कि जो चीन है, जिसके बारे में हमने इससे पहले वाले वीडियो में जाना था कि चीन के संविधान का जो बना तो है, लेकिन इसका संवैधानिक विकास कैसे हुआ है, क्योंकि अब ये जो संविधान है ना वो 1982 का बना हुआ संविधान है जो वर्तमान में लागू है, लेकिन इससे पहले तीन और संविधान बने थे, तो उसको हमने देखा था इससे पहले वाले वीडियो में, ठीक है ना, कैसे बना। तो आज हम सिर्फ देख रहे हैं चीन 1982 के संविधान की विशेषताएं। तो पहला है संक्षिप्त संविधान। बिल्कुल आ, बात करें इससे पहले के संविधान के तो वो, आ, थोड़े छोटे थे इससे भी, लेकिन फिर भी बाकी देश के अगर मुकाबले में इस, आ, बात करूँ इस चीन के संविधान की, तो ये चीन का जो संविधान है वो काफ़ी छोटा है। और जैसे बात करें ऐसे अगर आप बताएं कि कैसे छोटा है, कितने अनुच्छेद वगैरह हैं, तो आप ध्यान रखेंगे चीन के संविधान में 138, चीन के संविधान के जैसे हम बात करें तो इनके संविधान में 138 तो है अनुच्छेद, और अध्याय, अध्याय क्या कह रहा हूँ मैं, अध्याय, अध्याय कितने हैं, 4। तो इस तरह से जैसे भारत की अगर बात करें, कनाडा की बात करें, तो इनके मुकाबले, दक्षिण अफ्रीका की बात करें, इनके मुकाबले तो, आ, काफ़ी छोटा है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि चीन का जो संविधान है वह संक्षिप्त संविधान है, और इस संविधान को ऐतिहासिक महत्व को ध्यान में रखते हुए बनाया गया। और इसकी संविधान की जो प्रस्तावना है, इस प्रस्तावना में ये महत्वपूर्ण चीज़ें जोड़ दी गई हैं। साथ ही संविधान के दर्शन, दल के प्रतीक शासन और सामाजिक व्यवस्था को भी इस संविधान की प्रस्तावना में अभिव्यक्त किया गया है। बारी आती है सेकंड इसके संविधान की विशेषता की, तो ध्यान रखिएगा लिखित एवं निर्मित संविधान, लिखित एवं निर्मित संविधान, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिएगा, लिखित और निर्मित संविधान का मतलब होता है कि इसको लिखा गया है। तो बिल्कुल 1982 की एक समिति के द्वारा ही, जनवादी, अ, कांग्रेस समिति के द्वारा ही इस संविधान को, अ, समिति के अंतर्गत बनाया गया था। और इस तरह से ये कहेंगे ये लिखित है और निर्मित क्यों है, क्योंकि इस संविधान में कुछ पुराने संविधान को बदलते हुए नवीन बातें जोड़ दी गई थी, और इस तरह से जब स्ट्रक्चर वो धीरे-धीरे उसमें कुछ बातें जोड़ कर उसको लिख कर उसको बनाया जाता है तो निर्मित होता है। क्या होता है, निर्मित होता है। तो ये संविधान लिखित है और निर्मित है। और बात करें कि इसके 4 अध्याय हैं, कितने अध्याय हैं इसमें, 4 अध्याय हैं। तो अगर आप ध्यान रखना चाहें तो इसका जो पहला जो अध्याय है उस पहले अध्याय के अंतर्गत सामान्य सिद्धांतों की बात की है, चीन के सामान्य सिद्धांतों की बात कही गई है। और बात करें कि दूसरा, तो दूसरे, अ, इसके स-, जो अध्याय है, इसका अध्याय 2 है इस संविधान का, तो इसमें चीन के नागरिकों के मौलिक अधिकारों के बारे में बात की गई। किनके मौलिक अधिकारों के बारे में।
फिर बारी आती है तीसरा, तो तीसरे की हम बात करेंगे इस चीन के जो राज्य की जो संरचना है उसके बारे में बात करता है चीन के संविधान का अध्याय तीसरा। अध्याय तीसरे में चीन के राज्य की संरचना की बात की गई है। और फिर बार आई, बारी आती है कि इसका संविधान के अंतर्गत जो चौथा अध्याय वो किस बारे में बात करता है, तो वो इस चीन की राज्य चिन्ह, चीन के राज्य चिन्ह हो गए, या हम बात करें कि चीन के राज्य चिन्ह के अलावा राजधानी है तो इनसे जुड़े जितने भी प्रतीक वगैरह हैं उनके बारे में बात करता है। तो इस तरह से ये चीन का जो संविधान है वह लिखित तो है ही, साथ में निर्मित भी है। बारी आती है तीसरे इस संविधान की विशेषता की, तो पारिभाषिक दृष्टि से तो कठोर, लेकिन व्यवहार में ये संविधान कैसा है, लचीला संविधान है। पारिभाषिक यानी ऐसे एज आप समझाने के रूप में, डेफिनेशन के रूप में अगर बताएं तो चीन का संविधान है वो थोड़ा कठोर है, लेकिन अगर उसको व्यवहारिक तौर पे जब आजमाया जाता है तो लचीला है। इसका मतलब ये है कि चीन के अंतर्गत एक केंद्रीय संसद होती है जिसको यहाँ पे कांग्रेस नाम दिया गया, जैसे अपने यहाँ पे संसद है वहाँ पे कांग्रेस है, तो वही संविधान में संशोधन करती है। अब कैसे होता है देखिए, वहाँ पर एक तो होते हैं सामान्य कानून, क्या होते हैं सामान्य कानून, और एक होते हैं संविधान में संशोधन। तो दोनों में थोड़ा अलग है, ठीक है ना, यहाँ पे अलग है थोड़ा, इस तरह से ध्यान रखिएगा कि अगर चीन में कांग्रेस के द्वारा सामान्य कानून बनाया दिया जाता है तो उस, उस तरह के प्रस्ताव विधेयक को साधारण बहुमत से, कैसे साधारण बहुमत से पास होकर वो कानून बनता है। लेकिन संविधान संशोधन जैसे प्रस्ताव को वहाँ की कांग्रेस में रखा जाए तो ऐसे प्रस्ताव को प्रस्तुत करने के लिए टोटल संख्या का वन पॉइंट फाइव, एक बटा पाँच सदस्य तो ऐसे संवैधानिक संशोधन के प्रस्ताव को प्रस्तुत करेंगे, और उस प्रस्ताव को पास करने के लिए टोटल संख्या का, पास करने के लिए टोटल संख्या का ध्यान रखिएगा दो तिहाई मत हासिल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? दो तिहाई। इस तरह से इनके संविधान में बदलाव किया जाता है। तो संविधान में संशोधन करना सामान्य कानूनों के मुकाबले अलग है। तो इस तरह से इसके संविधान की ये कठोरता भी हो जाती है और थोड़ा लचीलापन भी इसमें दिखा जाता है। जैसे भारत के संविधान की विशेषता की बात करें, लचीला कठोर है, वैसा ही यहाँ पे दिखता है। अब बात करते हैं इस चीन के संविधान की चौथी विशेषता, जनवादी लोकतांत्रिक तानाशाही। जनवादी लोकतांत्रिक तानाशाही, अब यहाँ पे तानाशाही भी है और लोकतांत्रिक भी, ये कैसे, तो ये समझना है आपको कि ये एक जनतांत्रिक व्यवस्था को अपनाता है और यहाँ पे कहा गया है कि शासन की अंतिम शक्ति या शासन की जो शक्ति है वो अंतिम रूप में जनता के पास रहेगी और जनता तानाशाह के रूप में काम करेगी, यानी शासन के हर स्तर पर शासन के हर स्तर पर जनता सरकार में सहयोग करेगी या सरकार से रूबरू होगी, सरकार के संपर्क में रहेगी। तो ये एक अलग विशेषता यहाँ पे प्रूव होती है, क्योंकि जनवादी चीन जनवादी कांग्रेस तानाशाही वाला एक साम्राज्य समाजवादी राज्य है और जिसका नेतृत्व श्रमिक वर्ग के हाथों में, किनके वर्ग के हाथों में यहाँ पे? श्रमिक वर्ग के हाथों में, जहाँ श्रमिक और किसानों के बीच अटूट मित्र का संबंध, मित्रता का संबंध रहता है। इस तरह से यहाँ पर कोई भी शक्तिशाली पूंजीशाली तानाशाह राजा ना होकर जनता ही वहाँ की तानाशाही है और लोकतंत्र, लोकतंत्रीय व्यवस्था में ये व्यवस्था दिखती है यहाँ की, यानी लोकतांत्रिक तानाशाही, लोगों की लोकतंत्र वाली तानाशाही इस संविधान की विशेषता है। जैसे कहीं पे राजतंत्र होता है, कहीं पे संसदात्मक तंत्र होता है, कहीं पे अध्यक्षात्मक होता है, यहाँ पे जनवादी। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए विशेषता आप आ भी गई है जनवादी गणतंत्र। जनवादी बिल्कुल यहाँ पे ये जो तंत्र है यानी संविधान, इस चीन के शासन व्यवस्था का रूप कैसा है? गणतंत्र है, यानी लोगों के द्वारा चलाई जाने वाली व्यवस्था है और जनवादी है। इनमें आम लोगों को पूरी तरह से शासन में सहयोग और जवाबदेही सुनिश्चित की गई है। यहाँ पे हम कहते हैं कि भारत की शासन व्यवस्था संसदात्मक शासन व्यवस्था है, वैसे ही चीन के संविधान में ये बात कही कि चीन एक जनवादी, लोगों की विचारधाराओं को, लोगों को महत्व देते हुए एक गणतंत्र है। गणतंत्र यानी लोगों के अंदर से ही व्यक्ति शासन करेगा, लोगों के संपर्क में रहेगा, लोगों के लिए ही शासन करने वाला होगा। तो गण यानी लोगों के द्वारा बना शासन गणतंत्र कहलाता है और ये जनवादी गणतंत्र एक संविधान की विशेषता होगी। यानी इस चीन का संविधान ये है और ऐसी बात इनके संविधान में पहले से लिखी गई है। सिक्स नंबर, इस संविधान की विशेषता है कि एकात्मक शासन प्रणाली व प्रादेशिक इकाइयाँ, प्रादेशिक इकाइयाँ। यहाँ पे बात करें इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताऊं तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जैसे कि हम बात करते हैं हमारे सबसे ऊपर केंद्र सरकार है, इसके बाद राज्य सरकार है, फिर जिलों की सरकार है, फिर स्थानीय सरकार है। वैसे ही हमारे यहाँ पे संसदात्मक है, लेकिन यहाँ पे कैसी व्यवस्था है? एकात्मक, यानी एकात्मक शासन व्यवस्था का मतलब होता है यहाँ पे केंद्र है, केंद्र सरकार या केंद्र व्यवस्था है वो शक्तिशाली है, ठीक है। और केंद्र के बाद इनका जो धीरे धीरे विस्तारित रूप होता है, लेकिन पूरी तरह से केंद्रीय व्यवस्था प्रभावशाली रहेगी। तो अब बात करें इनकी एकात्मक व्यवस्था की बात करें तो केंद्र, केंद्र है वो बटा होता है प्रांतों और स्वशासी संस्थाओं में। केंद्र किसमें बटा होता है? प्रांतों व स्वायत्तशासी स्वायत्त शासी संस्थाओं में बटा होता है। फिर ये फिर ये जो स्वायत्त शासी जो संस्थाएं हैं वह जिलों में, किसमें बटी होती है? जिलों में, यानी केंद्र प्रांत जिले, केंद्र प्रांत जिले, और जिले वापिस है वह बने होते हैं या वह बटे होते हैं अपने बात करें जनपद के रूप में, ठीक है ना, स्वायत्त शासी। तो इस तरह से ये पूरी व्यवस्था है वो एक केंद्रीयात्मक केंद्र सरकार यानी एकात्मकता के रूप में है। एकात्मकता का मतलब यही होता है कि केंद्र राज्यों में शक्तियों का विभाजन जैसे होता है तो वो तो कहलाती है अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था, मतलब संसदात्मक, सॉरी संघात्मक, जहाँ पर केंद्र और राज्य आपस में शक्तियों का बंटवारा करके शासन करते हैं। लेकिन जहाँ पर राज्यों को शक्ति न देकर या नाम मात्र की शक्ति देकर केंद्र को ही शक्तिशाली बनाया गया गया है, वही शक्तिशाली होता है, वही देश को संचालित करता है, बाकी इसके इसके द्वारा निर्धारित पावर ही इनको मिलता है। ऐसी व्यवस्था कहलाती है एकात्मक। क्या कहलाती है? एकात्मक व्यवस्था। तो ये इनके संविधान में बात करी गई और चीन का जो शासन है और चीन के संविधान में भी व्यवस्था की गई कि चीन है वह एकात्मक शासन प्रणाली और प्रादेशिक इकाइयों वाला एक शासन व्यवस्था वाला देश होगा, जिसमें केंद्र की ये प्रांतीय इकाइयां हैं, इनमें बटा होगा, लेकिन पूरी तरह से केंद्र एकात्मक व्यवस्था बनी रहेगी। बात करते हैं नागरिकों के मौलिक अधिकार। बिल्कुल इनके जो संविधान की बात करें तो इनके संविधान की अध्याय अध्याय दो के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार दिए गए हैं। अब मौलिक अधिकार की जैसे बात करें तो ये मौलिक अधिकार अलग अलग कैटेगरीज में जैसे हम बात बात कर सकते हैं। पहले है आर्थिक अधिकार। क्या कहेंगे हम? आर्थिक अधिकार। आर्थिक अधिकार का मीन्स ये होता है कि जब हम बात करें चीन के संविधान के अंतर्गत तो आप ये ध्यान रखना है, आर्थिक अधिकार हो गए, राजनीतिक अधिकार हो गए, सांस्कृतिक अधिकार हो गए, और तीसरी हम बात करें सामाजिक और सांस्कृतिक और व्यक्तिगत अधिकार। लेकिन अध्याय दो के अंतर्गत तैंतीस से लेकर छप्पन ये है अनुच्छेद। अगर ये भी आप पूछा जाए कि चीन के नागरिकों को जो मौलिक अधिकार है वो अध्याय दो के कौन से अनुच्छेद में है, तैंतीस से छप्पन तक दिए गए, तैंतीस से छप्पन तक दिए गए, ठीक है। अब इसमें आर्थिक अधिकार का मतलब ये है कि काम का अधिकार दिया जाएगा, उन्हें विश्राम का अधिकार होगा, या बुढ़ापे, बीमारी, अशक्तता के संबंध में उसे सहायता दी जाएगी राज्य की तरफ से। तो ये बात कही गई है, आर्थिक अधिकार इन लोगों को मिलेगा। राजनीतिक अधिकार में ये कहा गया है राजनीतिक अधिकार में कि वह व्यक्ति जो 18 वर्ष का है उसे राजनीति में भाग लेने का अधिकार होगा, मत देने का अधिकार होगा और इसी के साथ सरकारी जो कर्मचारी है उसके विरुद्ध, सरकारी जो कर्मचारी होती है इसके विरुद्ध शिकायत दर्ज करने का अधिकार होगा, उनके अधिकारों का या अधिकारी उनके हनन करते तो उनके खिलाफ उन्हें जाने का अधिकार होगा। तो इस तरह से ये हो गया राजनीतिक अधिकार, ठीक है। फिर बारी आती है सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकार। सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकार, ठीक है ना, शॉर्ट में आप समझ लीजिएगा। इसके अंतर्गत वहाँ की लोगों की संस्कृति, रीति रिवाज, परंपरा, इनको पूरी तरह से निभाने की उन्हें आज़ादी दी गई है। उनमें किसी तरह का अनुसंधान या भेद, मतलब भेदभाव नहीं किया जाएगा और उन्हें उनकी इस तरह से पूरी स्वतंत्रता और स्वतंत्रता दी जाएगी। फिर बारी आती है व्यक्तिगत स्वतंत्रता। व्यक्तिगत स्वतंत्रता का मतलब व्यक्ति को अपनी भाषा, शैली, आ, बात करें सभा, प्रदर्शन, अपने विचार अभिव्यक्त करने की पूरी आज़ादी होगी। इस तरह से ये हो गई व्यक्तिगत स्वतंत्रता। क्या हो गई? व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार। तो ये अधिकारों की बात इसमें कही गई है। फिर बारी है नेक्स्ट विशेषता की, समाजवादी अर्थव्यवस्था। बिल्कुल पहले बात करें तो चीन की जो अर्थव्यवस्था है वो बदलती रही है। जैसे हम अपनी बात करते हैं अपनी मिश्रित मिश्रित अर्थव्यवस्था है, लेकिन चीन के जो व्यवस्था है, अर्थव्यवस्था इकोनॉमी है, वो सोशल इकोनॉमी, सोशल सोशलिज्म हम कह सकते हैं। तो इस तरह से इसका मीन्स ये होता है कि व्यक्ति के द्वारा दूसरे व्यक्ति का शोषण नहीं किया जाएगा और अर्थव्यवस्था का समाजवादी राज्य क्षेत्र में अधिक विस्तृत होगा। यानी यहाँ इस चीन की जो शासन व्यवस्था है वो जितनी भी कमाएगी करेगी वह एक समाज को ध्यान में रखते हुए करेगी, समाज का उद्धार पहले करेगी। समाजवादी का मतलब होता है कि ये देश अपने समाज के लिए पहले काम करेगा, इसके बाद दूसरी बात आती है। तो समाज यानी व्यक्ति और व्यक्तियों के व्यापार, समाज, राज्यों के व्यापार को बढ़ावा देने के लिए ये जो संविधान है और शासन व्यवस्था यथासंभव प्रयास करेगी और इस तरह से इनकी जो अर्थव्यवस्था है वो समाजवादी अर्थव्यवस्था है। लेकिन वर्तमान की जब हम बात करते हैं तो चीन है वो एक शक्तिशाली इकोनॉमी लेवल पर बहुत ही शक्तिशाली देश बनने की चाह में है और इस तरह से उसकी अर्थव्यवस्था थोड़ी बदल रही है। अब ज़्यादा सक्षम, अधिक विकसित, शक्तिशाली आर्थिक रूप में मजबूत होना चाहता है। इस तरह से उसकी अर्थव्यवस्था समाजवादी से धीरे धीरे विश्व शक्तिशाली अर्थव्यवस्था हो रही है, यानी व्यापारिक अर्थव्यवस्था को ज़्यादा महत्व दिया जा रहा है। तो मतलब हम थोड़ा कह सकते हैं समाजवादी व्यवस्था भी है इसमें और आर्थिक उदारीकरण और विकसित उदारीकरण की व्यवस्था भी इसमें देखी जाती है। तो इस तरह से इसकी मिश्रित अर्थव्यवस्था वर्तमान में परिलक्षित होती है, लेकिन इसके संविधान में समाजवादी अर्थव्यवस्था के बारे में बात की गई है।
राजनीतिक दलों के गठन की स्वतंत्रता, लेकिन वस्तुतः तो एक दलीय प्रणाली। बिल्कुल जैसे बात करें कि चीन में एक ही दल का राज होता, क्यों? संविधान में तो कहा गया है कि नए नए दल बन सकते हैं, लेकिन जो सरकार बनेगी वो एक ही दल की बनेगी और वो एक दल कौन सा है? साम्यवादी दल। इस तरह चीन के संविधान में नए दल बनने की आज़ादी है, लेकिन चीन के संविधान के अंतर्गत एक ही दल है, वो प्रधान दल के रूप में होगा। ये चीन के संविधान की विशेषता है, क्योंकि जिस तरह से साम्यवादी दल ने इसके संविधान को बनाए रखने में, सुरक्षित करने में और इस देश की व्यवस्थाओं में योगदान दिया, तो इस नए संविधान में इसको एक परमानेंट दल की मान्यता दे दी गई। फिर है केंद्रीय सैनिक आयोग। बिल्कुल एक संविधान के अंतर्गत बात कही गई कि एक केंद्रीय सैनिक आयोग होगा जो महत्वपूर्ण रूप से सैनिकी व्यवस्थाओं का नियंत्रण करता होगा, क्योंकि इसमें कहा गया कि देश की सेना को निर्देश, देश की सेना को निर्देश यही सैन्य आयोग देगा। ये सैन्य आयोग है वो देश की जितनी भी सेना जो होगी उसको आयोग उसको ही ये निर्देश दे सकता है, इसके पास ये अधिकार होगा। और इस सैन्य आयोग के एक सभापति होंगे, इसके अलावा जैसे बात करें उपसभापति और सदस्य भी होंगे, लेकिन आयोग के समस्त सदस्य हैं उसकी जिम्मेदारी सभापति पर होगी और सभापति इस सैनिक आयोग को लेके चलेगा और इस तरह से जनवादी कांग्रेस और स्थायी समिति के प्रति उत्तरदायी होंगे। और हम बात करें कि ये जो केंद्रीय सैनिक आयोग होगा, अब ये काम तो कर रहे हैं लेकिन किसके प्रति उत्तरदायी होगा, ये किसके प्रति उत्तरदायी होगा? ये होगा वहाँ की संसद, यानी जिसको यहाँ पे नाम दिया गया कांग्रेस, जनवादी कांग्रेस के प्रति उत्तरदायी होगा। फिर बारी आती है चीन के संविधान की लास्ट, सेकंड लास्ट विशेषता, राष्ट्रपति पद की पूर्ण व्यवस्था। इससे पहले की संविधान की बात करें उन्नीस सौ इकहत्तर में तो राष्ट्रपति पद को समाप्त कर दिया गया था, राष्ट्रपति पद को समाप्त कर दिया गया था। लेकिन उन्नीस सौ बयासी के संविधान में चीन में राष्ट्रपति पद की पुनः व्यवस्था की गई है और इसको ध्यान में रखा गया है कि इस राष्ट्रपति को पुनः स्थापित किया जाएगा और राष्ट्रपति हैं वह औपचारिक कार्य करेगा, जैसे भारत के राष्ट्रपति के द्वारा, तो वो महत्वपूर्ण नियुक्तियाँ हैं वह एक औपचारिक रूप में करता है। इसके अलावा इनका कार्यकाल है वो जनवादी कांग्रेस के द्वारा फिक्स किया गया है, पाँच साल है और इस तरह से ये राष्ट्रपति की पुनः व्यवस्था इस संविधान में कही गई है। और लास्ट विशेषता है न्यायपालिका की अधीन स्थिति। जैसे भारतीय संविधान की हम बात करें तो भारत के संविधान के अंतर्गत न्यायपालिका को स्वतंत्र और सर्वोच्च रखा गया है, निष्पक्ष रखा गया है, लेकिन चीन में ऐसा नहीं है। चीन में बाकी जो न्यायपालिका है वह पूरी तरह से जनवादी कांग्रेस के अधीन होगी, न तो उसको स्वतंत्र रूप में आ, कुछ कार्य करने की, सरकार की कमी को निकालने की या कोई कार्य है जो रद्द करने की या न्यायिक पुनरावलोकन की, ऐसा कोई अधिकार, कोई आज़ादी इनको नहीं दी। इनको पूरी तरह से एक अधीन रखा गया है। इसकी स्थिति कैसी है, यहाँ पे लिखा हुआ अधीन स्थिति है, यानी ये पूरी तरह से जनवादी, पूरी तरह से जनवादी कांग्रेस के नियंत्रण में एक संस्था के रूप में रहेगी। तो इसका कार्य है वह दिए गए जनवादी कांग्रेस के कार्य को पूरा करना। तो इस तरह से इनके संविधान की यानी चीन के 1982 के संविधान की जो महत्वपूर्ण विशेषता थी वो हमने आज इस वीडियो में देखी है। तो अब कैसी लगी ये मुझे ज़रूर बताइएगा और कमेंट में ये लिखिएगा कि कुछ डाउट है तो अदरवाइज़ इस वीडियो को आगे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.